दोस्तो अगर आपके इश्रमकार में अभी तक फोटो शो नहीं हो रहा है या फिर आपके इश्रमकार में कोई भी डिटेल शो नहीं हो रहा है तो कैसे आप अपने इश्रमकार में सारे डिटेल को वापस ला सकते हैं दोस्तो कुछ मैंने पहले हमने एक विडियो अप्लोड किया था कि इस रमकार में फोटो नहीं शो हो रहा है तो कैसे आप अपने इस रमकार में फोटो शो कर सकते हैं तो दोस्तो उसमें हमने इस तिर बताया था कि बहुत ही जाल इस रमकार में कुछ नया अपडेट लेकर आ है या फिर किसी के इस रिमकार में डिटेल वहना लहीं कर रहा है है या फिर किसी के इस रमकार में युए कोई यो तोकलि आप अपने इश्रम कार्ड में फोटो शो कर सकते हैं जो इस विडिम आपको लाइब डेमो करके दिखाया हूँ और इसमें सभी तरह का बताया हूँ कि किसी के इश्रम कार्ड में अगर इंफोर्मेशन शो नहीं हो रहा है या फिर किसी के इश्रम कार्ड में फोटो शो नहीं हो रहा है या फिर किसी के इश्रमकाğड में नाम शो नहीं हो रहा है तो सभी को हमने आस्टे बास्टे पर के दिखाया है इस लिए एस व्डियो थोड़ा लोंग बन चुका है लेकिन अगर आप को देखना है क्योंकि इसमें हम आप अश्टेप अस्टेप इसलिए एक बीडियो थोड़ा बन चुका है अगर आप इस बीडियो देख लेंगे फिर आपको दोधार विडियो देखने की जौरत नहीं होगा तो आशा करता हूं कि आप लोग इस तक जरूर देखेंगे और दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हम कुछ अलग जगा में शूट किया विडियो को कारण क्या है कि लाइट नहीं है इसी वज़ा से हम यहाँ पर शूट किया है तिससे कोई दिकत नहीं है बस आप लोग इस विडियो को देख लेंगे तो आपकी जो भी इस शो नहीं हो रहा है तो बड़े असानी से आप शो हो जाएगा तो चलिए वड़ीयो शुरू करते हैं तो दो बड़ेर कीज़ों शुरू कर दोस्तों अगर आपके शर्मकार में अबी तक फोटो नहीं सो कर रहा है या फिर आपका इस शर्मकार का नमबर शो नहीं सो सब assisted किसे आप अपने इस शरमकार में फोटो शो करवा सकते हैं तो जो आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कि 100% आपका फोटो आज आएगा तो कैसे आएगा दोस्तों तो इस बड़ी को अंतक जबूर देखना है यहां पर मैं आपको लाइप पूरूफ बताया हूं तो दोस्तों अभी नहीं बनाए तो इस शरमकार कैसे बनाया जाता है तो उस वीडियो के लिंक आपको डिस्ट्रप्शन में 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 लियागा वहां से आप देख सकते हैं तो दोस्तों उसी तरह से हम लोग को भी इसमें आजना है इस शरमकार के ओफिसल वेफचाट में और इसी से आप इस शरमकार में फोटो ला सकते हैं या फिर आपका कुछ भी नहीं आ रहा तो अभी आप इसमें कैसे वापस ला सकते हैं तो दोस्तों जैसे आप एफसाइट पर आएंगे तो आपके सामने कुछ इस परकार से इंटरफेश आएगा और दोस्तों यहां पर NCO कोड बदल कि NCO कोड क्या है तो वहां से आपको देख लेना है ठीक है उसके बाद दोस्तों यहां पर आने के बाद यहां पर आपको अपना जो भी आपके दरकार में मुवायल नमर रेजिटर है उसको यहां पर आपको फिल कर देना है उसके बाद यहां पर आपको कैप्चा मिल जाग उस OTP को यहां पर आपको इंटर कर देना है, OTP फिल करने के बाद आपको सम्मीट के ओप्शन पर किलिक कर देना है, उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आगा, यहां पर आपको अधार नमबर इंटर कर देना है, अधार नमबर इंटर करने के बाद यह यहां पर आपको term and condition को accept करना है उसके बाद आपको submit वाले option पर क्लिक करना है submit के option पर क्लिक करेंगे फिर आपके सामने इस तरह से interface आगा और दोस्तों यहां पर आप देख पाएंगे के यहां पर हमारा पहले से ishram card बना हुआ है इसलिए यहां पर लिखा हुआ रहा है कि आप अपने ishram card को update कर सकते हैं अपडेट करेंगे तब ही आपके ishram card में जो भी चीज़ नहीं कर रहा है किसी के ishram card में photo show नहीं कर रहा है तो किसी के ishram card में कोई भी details show नहीं आ रहा है या फिर किसी के ishram card में UN number show नहीं कर रहा है तो दोस्तों यहां पर आपको क्या करना है कि अपने profile को update करना है तो दोस्तों update करने के लिए यहां पर आपको click higher वाले option पर click करना है जैसे आप click करेंगा फिर आपके सामने इस तरह से interface आगा और फिर से यहां पर आपको अपना mobile number fill करना है जो आपके धर card में register है mobile number enter करने के बाद फिर से यहां पर आपको capture enter करना है उसके बाद आपको send OTP के option पर click कर देना है इसके बाद आपके register mobile number में OTP आएगा उस OTP को यहां पर आपको enter करना है फिर यहां पर आपको submit के option पर click कर देना है उसके बाद दोस्तों फिर आपके सामने इस तरह से interface आगा और फिर से यहां पर आपको अपना अधार number fill करना है और दोस्तों यहां पर देखते हैं यहां पर लिखा भी आ राए अपडेट profile तो यहां पर आपको अपना profile को update करना है तभी सारा चीज आपका show हो जाएगा तो फिर से यहां पर आपको अपना अधार number enter करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी इसके माधियम से अपना profile को update करना चाहते हैं तो अगर आप अपना घर से ही बनाएं अपना इश्रम कार्ड online बनाएं तो यहाँ पर आपको अपना OTP को select करना है अगर आपके पास iris machine है तो उसको आप select कर सकते हैं पर आपके पास fingerprint है तो उसको भी आप select कर सकते हैं तो यहाँ पर आपना update करना चाहते हैं OTP के माधियम से तो यहाँ पर हम अपना OTP को select करेंगे उसके बाद फिर यहाँ पर आपना अधार number इंटर करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जिस तरह से capture दिया हुआ है उसी तरह से यहाँ पर आपको enter करना है फिर से यहाँ पर आपको submit के option पर click कर देना है जिससे आप submit करेंगे फिर आपके register माधा अमर में एक OTP आएगा उस OTP को यहाँ पर आपको enter करना है उसके बाद यहाँ पर आपको validate के option पर click कर देना है जिससे validate के option पर click करेंगे दोस्तों फिर आपके सामने इस तरह से interface आजाएगा और यहाँ पर आपको दो option आजाएगा update profile और यहाँ पर आपको मिल जाएगा download UN card तो दोस्तो यहाँ पर आपको अप्डेट प्रोफाइल के ओप्शन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफीस आगा तो दोस्तो अगर किसी के इशर्म कार्ड में personal information नहीं आ रहा है तो यहाँ पर आपको simply से आपको इस पर click करना है और click करने के बाद यहाँ पर आपको अपना पूरा fit से यहाँ पर आपको पूरा feel कर देना है जिसे किसी का अगर personal information में कुछ छूट गया है या फिर आपका सारा चीश सब कुछ सही है तो यहाँ पर आपको simply से क्या करना है कि एक बार आपको update करना है update कर लेंगे तो आपका सारा details show करेगा तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सब कुछ सही है अगर आपका सही नहीं है तो यहाँ पर आप पीडिट भी कर सकते है तो दोस्तों यहाँ पर हमारा सब कुछ सही है तो चले यहाँ पर directly इसको हम update पर click कर देंगे तो दोस्तों इस तरीके से हमारा personal information update हो गया अब हमारा personal information भी show करेगा जो आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि show करता है या नहीं करता है उसके बाद दोस्तों अगर आपकी चरमकार्ण में address show नहीं कर रहा है या फिर आपना address को update करना चाहते हैं तो simply से आपको address वाले option पर click करना है और यहाँ से अगर आपका address में कुछ गलती हुआ है तो इसको भी यहाँ से आप सुधार सकते हैं जैसे कि यहाँ पर देख पाएंगे कि हमारा यहाँ पर address यहाँ पर available नहीं किये थे हैं तो यहाँ पर मेरा जो address चुट चुट गया था इसले अमने इसको select कर लिया है उसके बाद दोस्तों अगर यहाँ पर आपको लग रहा है कि हमारा address में भी कुछ गलती हुआ है तो उसको आप दे सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर मेरा एक छूटा हुआ था district तो इसको हमने select कर लिया है उसके बाद दोस्तों फिर से यहाँ पर आपको update पर click करना है इस तरीके से आपका address भी update हो जाएगा उसके बाद अगर आपका education में कुछ update करना है या फिर आपका show नहीं कर रहा है तो इसको भी आप directly यहाँ से edit करके फिर से यहाँ पर आपको update पर click करना है उसके बाद दोस्तों इसी तरी से आपको support करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको main point आपको आजाता है occupation and skills तो इसमें आपको update करना जोरी हो गया है दोस्तों अगर आप update नहीं करेंगे तो आपको दिकत हो सकता है क्यों क्या हो सकता है कि देख सकते हैं यहाँ पर red icon में दिखा रहा है कि NCO code चेंज करा दिया गया है यह 25 तारी को ही कर दिया गया था 25 नमबर को ही चेंज कर दिया गया है तो NCO code के बार में पुरा परपर बना चुके हैं नया NCO code जो list आया है उसका बड़ी हमने बनाया है तो इस बड़ी को देख लिजएगा तो आपको समझ माया जाएगा कि नया NCO code क्या आया है तो दोस्तों यहाँ पर भी आपको अपडेट करना जोरी हो जाता है तो आप जो काम करते हैं वो आपका नया NCO code list में मिल जागा तो उसको यहाँ से आपको इंटर कर लेना है चोड़ भी दिया है इसका भी आगड़ा निकाला गया तो बहुत सारे लोगों ने bank account details नहीं दिया है या फिर कोई दिया है तो दूसरे वेक्ति का दे दिया है तो अगर आप अपना नहीं दिया है या फिर छूट गया है उसके बाद आपको holder name fill करना है फिर यहाँ पर आपको अपना IFC code fill करना है फिर bank name जो आपका है उसको आपको fill करना है फिर यहाँ पर आपको branch name fill कर देना है fill करने के बाद दूस्तों आपको update की option पर click करना है तो दोस्तो इस तरीके से आपको अपना बेक अकोंट डेटेल्स भी हो जाएगा उसके बाद आपको लास्ट में आ जाता है रिब्यू प्रोफाइल तो यहां से आपका में टोपिक आता है कि आपका सारा चीज अप शो करेगा या नहीं करेगा तो सिंप्लिस आपको तो आपका भी इस तरीके से आ जाएगा लेकिन आपको सबसे पिले सभी को बारी-बारी से आपको अपडेट करना होगा तब ही आपका फोटो अड्रेस जो भी डिटेल्स है जो भी इन्फोर्मेशन है सारा चीज आ जाएगा दोस्तों देख सते हैं लाइप पर यहां पर हम प्रेट हो गया है उसके बाद यहां पर हम बेग पर आएंगे बेग पर आने के बाद दोस्तों फिर यहां पर आपको क्या करना है फिर से यहां पर आपको बेग पर किलिक करना है बेग पर किलिक करने के बाद फिर यहां पर आपको आजाना है और यहां पर आपको आप्शन जिसके इश्रम काड़ में फोटो या फिर आपका डिटेल जो हता है या फिर यूएन नमबर शो नहीं करता होगा, तो दोस्तों आपको भी इस तरीके से आपको सभी को बारी बारी से अपडेट करने के बाद आपको डाणलोड यूएन काड़ में आ जाना है, तो इस तरीके से आपका सारा information सो हो जाएगा उसके बाद दूस्तों यहाँ पर आपको download UN card की option पर click कर देना है तो दोस्तों देख सते हमारा यहाँ पर इश्रमकाड आ गया है फोटो के साथ बिल्कुल आ चुका है और सारा information भी आ गया है तो इस तरीके सा आप अपने इश्रमकाड में सारी details को आप ला सकते हैं अपने फोटो को भी वापस ला सकते हैं तो उम्मीद करता है अब यह काफी पसंद आए अगर पसंद आए तो लाइक करें दोस्तों के साथ share करें तो चलिए दोस्तों फिर में किसे नेक्षी बड़ी में मिलते हैं